आज का जो वीडियो है वो बेहद ही महत्वपूर्ण होने वाला है, क्योंकि कुछ दिनों बाद राजस्थान माध्यमिक शिक्षा बोर्ड परीक्षाएँ आयोजन करवाएगा। और आप ये यकीन मानिए कि कोई भी परीक्षा जब होती है तो उसका प्रश्न पत्र कुछ मानदंड निर्धारित होते हैं, उनके आधार पर प्रश्न पत्र बनाया जाता है। अब हमारे सामने समस्या ये होती है कि अधिकांश बच्चों को ये रूपरेखा या ब्लूप्रिंट है, इन बातों को वो समझने से पहले ही अपनी तैयारी में मस्त रहते हैं और अधिक पढ़ते हैं। आप किसी भी एग्ज़ाम में कम मेहनत में अधिक सफल होना चाहते हैं तो आपको सबसे पहले, मैं क्या कह रहा हूँ, गौर से सुनिएगा, सबसे पहले उस एग्ज़ाम के पैटर्न को समझिए कि उस एग्ज़ाम में प्रश्न पत्र कैसे आता है, उस प्रश्न पत्र की क्या डिमांड है और उस प्रश्न पत्र में किस इकाई का कितना वेटेज है, या हम यूँ कहें कि कौन से जो हमारे पार्ट है, लेसन है, उनसे अधिक प्रश्न आते हैं और कौन से ऐसे पार्ट है जिनसे कम प्रश्न आते हैं। आपको इतना विश्लेषण तो करना ही पड़ेगा और ये सभी विषय में ये होता है। और आप जो हमारी माध्यमिक शिक्षा बोर्ड की साइट है उस पर जाकर आप देखेंगे तो आपको इस कार्य यो, जो योजना है, जो प्रश्न पत्र की योजना है, जो कि लिखा होगा आपके सामने, इस प्रश्न पत्र की योजना के बारे में सब कुछ बताया होगा। आज हम इसमें यही चर्चा करेंगे कितने प्रश्न आते हैं और किस प्रकार के प्रश्न आएंगे, कौन से पार्ट में से किस प्रकार के और कितने प्रश्न आएंगे और किस पार्ट में से निबंधात्मक क्वेश्चन आएगा तो वहाँ से हमें निबंधात्मक जो हम कहते हैं कि बड़े क्वेश्चनों की तैयारी करनी है, किस लेसन में छोटे आएंगे तो वहाँ पर हम छोटे क्वेश्चन ही पढ़कर काम चलाना है। इससे क्या होगा कि आपका टाइम भी बचेगा और आपके अंक ज़्यादा आएंगे। मेरिट में आने वाले बच्चे हमेशा ब्लूप्रिंट के अकॉर्डिंग ही तैयारी करते हैं। मैंने भी जब स्कूल टाइम में था तो मैं दसवीं में मुझे ब्लूप्रिंट के बारे में इतना पता नहीं था, लेकिन बारहवीं क्लास में मुझे ब्लूप्रिंट के अकॉर्डिंग पढ़ने की पढ़ने के बारे में मुझे सीनियर्स ने बताया, मेरे कोई जानकार थे उन्होंने, उसके बाद से मेरे जो नंबर थे उनमें इंक्रीज़ हुआ। तो आप इस चीज़ को आज इस चर्चा में करेंगे, आपका टाइम वेस्ट नहीं करेंगे। देखिए ये सवा तीन घंटे का एग्ज़ाम होगा और टोटल नंबर हमारे छप्पन होंगे। इसमें आपको मॉडल प्रश्न पत्र भी दिखाया गया कि किस प्रकार का मॉडल प्रश्न पत्र है, वो भी आप देखना और आप सोल्व करने की कोशिश करना कि आप उसमें से कितने प्रश्न कर पाते हैं। उसमें आपका जो ज्ञान चेक किया जाएगा वो आपके बीस नंबर बीस पॉइंट पचास मतलब साढ़े बीस नंबर के क्वेश्चन ऐसे आएंगे जिसमें से आपसे डायरेक्ट आपका नॉलेज चेक कर लिया जाएगा। उसमें आपको फैक्ट या कुछ है आपको याद है तो उसके आधार पर आप आंसर देने में कंफर्ट होंगे, उसमें आपको याद होना ही चाहिए।
कुछ प्रश्न आपके हुए वो किससे आएंगे, अवबोध से। उसमें आपकी सब्जेक्ट के प्रति अंडरस्टैंडिंग आपकी कैसी है, आपकी समझ क्या है और आप कितना प्रश्न को समझकर कितने प्रकार से उसको व्यक्त कर सकते हो और अगले को समझा सकते हो, उसके आधार पर आपको उसको कहते हैं अवबोध। अभिव्यक्ति है, इसमें आप किस प्रकार से प्रेजेंटेशन करते हैं ये आपका इंपॉर्टेंट होता है। और मौलिकता में है जो कुछ चीज़ें हैं हमारे पास दी हुई है, उसको आप किस प्रकार से एक सही रूप से उसको मौलिक रूप से उसको आप व्यक्त कर सकते हैं। मौलिकता वाले प्रश्न आपके कम आएंगे, जिसमें आपका चार्ट भी यूज कर सकते हो, आप मैप भी बना सकते हो, कुछ भी आपके पास ऐसा उसमें गुंजाइश होगी तो आप इस प्रकार से मौलिकता वाले प्रश्नों में भी क्या कर सकते हो, अच्छे नंबर पा सकते हो। इस प्रकार से आपके छप्पन नंबर बन जाएंगे। अब देखिए आप इसमें जो वस्तुनिष्ठ प्रश्न आएंगे, हम इसको यूं बोल दें कि या तो ऑब्जेक्टिव टाइप होंगे या फिर इसमें आपको फिलिंग फिलिंग द ब्लैंकेट जो ब्लैंक्स आए वो आ जाएगा। इसके अंदर मतलब आपको क्या करना है, आपके पास में खालिस्तान बढ़ने वाले चार प्रश्न आएंगे और नौ प्रश्न आपके आएंगे न्यू टाइप टाइप के, मतलब ऑब्जेक्टिव, मतलब चार ऑप्शन आपके पास दिए होंगे और एक प्रश्न एक ऑप्शन आपको चुनना होगा। इस प्रकार के कुल तेरह प्रश्न आएंगे, प्रत्येक प्रश्न एक नंबर का होगा। इसका मतलब हमारा मामला यहाँ पर तेरह नंबर तो यहाँ से हम ले सकते हैं और बहुत ईजी हो सकता है। न्यू टाइप तो सब लोग इजी तरीके से कर लेते हैं। शॉर्ट क्वेश्चन है, वेरी शॉर्ट क्वेश्चन होता है, अति लघुत्तरात्मक क्वेश्चन, वो आपके चार प्रश्न आएंगे और एक एक नंबर के आएंगे। अब आप इन चार प्रश्नों के लिए टाइम भी यहाँ पर आपके पास दे रखा है, कितने समय में आपको पूरा करोगे तो आपका जो एग्जाम में है टाइम की हड़बड़ाहट या टाइम की कमी आपके पास नहीं रहेगी। तो आप ये एक जो इधर सामने टाइम दे रखा है उसके अकॉर्डिंग आप काम करें कि जैसे वस्तुनिष्ठ प्रश्न आ गए तो आप उसको कोशिश करो कि उसको आप चौबीस मिनट में पूरे कर दो। अति लघुत्तरात्मक प्रश्न है, चार ही प्रश्न आएंगे, एक नंबर का होगा, तो आप कोशिश करो कि उन्नीस मिनट में उन प्रश्नों को आप पूरा कर दें। बहुत टाइम होता है, बाकी कंपटीशन में इतना टाइम मिलता नहीं है। लघुत्तरात्मक प्रश्न है वो आपके बारह क्वेश्चन आएंगे, प्रत्येक क्वेश्चन डेढ़ नंबर का होगा, ठीक है। तो इस प्रकार अठारह नंबर के ये क्वेश्चन हो जाएंगे। दीर्घ उत्तरीय प्रश्न जो तीन प्रश्न आएंगे तीन नंबर के, और निबंधात्मक प्रश्न है वो दो प्रश्न आएंगे और चार नंबर के। तो आप ध्यान रखें जब आपकी उत्तर संरचना हो, वो उत्तर संरचना इस प्रकार से होनी चाहिए कि बड़े जो क्वेश्चन है उनका आंसर भी कुछ बड़ा होना चाहिए, ताकि एग्जामिनर को आपको नंबर देने में गुंजाइश रहे। और मैप वाले क्वेश्चन आएंगे दो, और प्रत्येक मैप है वो दो नंबर का है, इसका मतलब चार नंबर के हमारे मैप हो गए। इस प्रकार हम कह सकते हैं कि टोटल जो प्रश्न है हमारे वो आएंगे छत्तीस प्रश्न आएंगे और टोटल छप्पन नंबर का हमारा इसमें काम होगा। अब देखिए, ये आप देखिए इसको भाई, हमारा जो पहला पार्ट है मानव भूगोल प्रकृति विषय क्षेत्र, इसमें से ये पार्ट है दो अंक का, तो आप इससे समझ के लो, इस पे, इस लेसन को आप पढ़ोगे तो आपके मात्र दो नंबर आएंगे। आप देखो कि कौन सा लेसन सबसे अधिक वेटेज वाला है। जैसे ये वाला लेसन है तृतीय और चतुर्थ क्रियाकलाप वाला, ये चार नंबर का वेटेज लेके चलता है। इसी प्रकार से एक है सोलह, इसमें भू संसाधन और कृषि, ये भी आपके चार नंबर का वेटेज लेके चलता है। इसका मतलब समझ गए कि जो दो लघु निबंधात्मक प्रश्न थे वो इसमें से बनेंगे। अब आप लास्ट ईयर का प्रश्न पे प्रश्न पत्र देखें कि उसमें कौन सा प्रश्न आ चुका है, तो वो निबंधात्मक क्वेश्चन नहीं बनेगा, उसके अलावा जो भी है वो निबंधात्मक क्वेश्चन बनेगा। तो जब आप इनको पढ़ रहे हो तो लास्ट ईयर का प्रश्न पत्र भी रखें, जो निबंधात्मक प्रश्न विगत वर्ष में आ चुका है वो निबंधात्मक प्रश्न इस वर्ष नहीं आएगा, तो उस प्रश्न को आप हटा दो। उसके अलावा सात और सोलह में से चार चार नंबर का, इसका मतलब यहाँ से बड़े क्वेश्चन आएगा, आ सकता है, क्योंकि हो सकता है दो दो नंबर के क्वेश्चन बन जाए। उसी प्रकार से निर्माण उद्योग है, वो भी चार नंबर का वेटेज है। इसका मतलब हम कह सकते हैं संभावना है हमारे पास दो निबंधात्मक प्रश्न आएंगे, लेकिन हमारे पास तीन लेसन ऐसे हैं जो चार चार नंबर का वेटेज रखते हैं। इसका मतलब निबंधात्मक प्रश्न इसी में से आएगा। बाकी जो लेसन है उनमें आप जो तैयारी करेंगे वो आप तैयारी कर सकते हो लघुत्तरात्मक की, अति लघुत्तरात्मक की, वस्तुनिष्ठ प्रश्नों की, क्योंकि जब इसमें से एक बड़ा क्वेश्चन आ जाएगा तो इसका कोटेज हो गया पूरा। इसका मतलब इस लेसन में से कौन सा चार नंबर का मान लो बड़ा क्वेश्चन आ गया, तो अब तो न तो इसमें न्यू टाइप बन सकती है, न कोई लघुत्तरात्मक क्वेश्चन बन सकता है। तो आप इस चीज़ को थोड़ा सा समझें और ये वीडियो आप पूरा देखोगे तो और सारी चीज़ें समझ में आएगी। अभी आगे देखिए ब्लूप्रिंट क्या होता है। इसमें आपको पता है कि कौन से लेसन से कौन सा प्रश्न आएगा। जैसे हमने पढ़ा पहला पार्ट था हमारा वो दो नंबर का था, तो दो नंबर का मतलब हो गया कि इसमें एक तो आएगा वस्तुनिष्ठ न्यू टाइप टाइप का या खालिस्तान का आ जाए, ठीक है, फिल इन the blanket जो जो है उसको भरना है, ब्लैंक्स को भरना है, और दूसरा आएगा अति लघुत्तरात्मक। इसका मतलब हो गया कि पहले लेसन में आपको लघुत्तरात्मक प्रश्न भी तैयार नहीं करने, दीर्घ लघुत्तरीय प्रश्न भी, निबंधात्मक भी नहीं करने तैयार। और ठीक है, अब इसमें एक तो जो आएगा न्यू टाइप का वो डायरेक्ट आपके नॉलेज से आएगा, फैक्ट से। एक जो प्रश्न आएगा इसमें वो अवबोध का आएगा, इसमें आपकी अंडरस्टैंडिंग समझी जाएगी। जैसा कि मैं आगे, आगे जो मॉडल पर प्रश्न पत्र है उसमें दिखाऊंगा कि पहले प्रश्न में आपको अवबोध का मतलब है अंडरस्टैंडिंग कैसे आ रही है। उसी प्रकार से दूसरा जो प्रश्न है वो है विश्व जनसंख्या वितरण घनत्व, इसमें भी वस्तुनिष्ठ आएगा और एक लघुत्तरात्मक प्रश्न आएगा, वो भी अवबोध वाली कैटेगरी में से आएगा, अंडरस्टैंडिंग वाली कैटेगरी में से। तो इस इन दो लेसनों में आपको अपनी अंडरस्टैंडिंग डेवलप करनी है।
ठीक है, उसी प्रकार जनसंख्या में क्या आएगा, वस्तुनिष्ठ प्रश्न आएगा, बस एक ही आएगा, उसके अलावा कुछ नहीं है, आपको कोई तैयार नहीं करनी इसके अंदर। मानव विकास में एक आपका वस्तुनिष्ठ आ गया और एक अवबोध में आ गया डेढ़ नंबर का प्रश्न। प्राथमिक क्रियाओं में एक आपका क्या आ गया, वस्तुनिष्ठ, और एक डायरेक्ट फैक्ट आएगा जो आपका नॉलेज चेक करेगा प्राथमिक क्रिया में कि कौन सी क्रिया प्राथमिक क्रिया है, कौन सी क्रिया प्राथमिक क्रिया नहीं है, या दो प्राथमिक क्रियाओं के नाम लिखिए, तीन प्राथमिक क्रियाओं के नाम लिखिए। इस प्रकार का प्रश्न इसमें से आएगा, इसके बाद इसमें से कुछ नहीं आना है। द्वितीय क्रिया है, उसमें आपके क्या आएगा, द्वितीय क्रियाओं में आपका एक निबंधात्मक प्रश्न आएगा, तो निबंधात्मक प्रश्नों की तैयारी कर ले। द्वितीय क्रियाओं में से बाकी इस प्रश्न पत्र में कुछ भी नहीं आएगा। तृतीय और चतुर्थ क्रियाकलाप में देख लो आप, इसमें एक दीर्घ उत्तरीय प्रश्न तो आएगा तीन नंबर का, एक वस्तुनिष्ठ भी आएगा, बाकी इसमें निबंधात्मक प्रश्न भी नहीं आएगा, लघुत्तरात्मक प्रश्न भी नहीं आएगा, अति लघुत्तरात्मक सॉरी। ठीक है, परिवहन संचार में आप देखो एक नंबर का एक वस्तुनिष्ठ प्रश्न आएगा, उसके अलावा डेढ़ पॉइंट में यह आ जाएगा। अंतर्राष्ट्रीय मार्ग, इसमें आपको एक और एक प्रश्न, दोनों पर दो प्रश्न आएंगे, एक अवबोध में से आएगा, एक ज्ञान में से आएगा, दोनों एक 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 प्रश्न डेढ़ नंबर का आएगा। ब्रैकेट के अंदर जो दे रखा है वो प्रश्न की संख्या है और बाहर दे रखा है वो उसके नंबर है। ठीक है, मानचित्र, मानचित्र वाले में से एक मानचित्र का आ गया यहाँ पर। जनसंख्या वृद्धि में डेढ़ नंबर का प्रश्न है, बाकी कुछ नहीं है। आप इस प्रकार देखिए, प्रवास में कुछ एक आएगा डेढ़ नंबर का प्रश्न, वो भी अवबोध वाली कैटेगरी में से है। ठीक है, ज्ञान उपयोगी, जो आपको ज्ञान में उपयोगी हो, या अभिव्यक्ति आप, आप प्रेजेंट करेंगे, ऐसे प्रश्न आते हैं इसमें। ठीक है, कौशल और मौलिकता में बता दिया, मैप वाले प्रश्न आएंगे। जैसे ये मानचित्र था ना, मानचित्र के दो नंबर वाला किसमें दिया है, कौशल में, इसका मतलब ये मैप वाले पार्ट में। मानव बस्ती में भी कुछ न कुछ आपको डायग्राम बनाने के लिए बोलेंगे। ठीक है, तो मौलिकता और कौशल में आ जाएगा। इसके अलावा आप देखिए ज्ञानोपयोग में मानव बस्ती में आ जाएगा। जल संसाधन में देखो चार नंबर का प्रश्न आएगा, ज्ञानोपयोग में आएगा। आप इसको समझ चुके होंगे, ऐसे आपको इसका ब्लूप्रिंट बोर्ड की साइट से डाउनलोड कर लेना है। देखो आप हर प्रश्न का, हर लेसन का यहाँ पर दे रखा है कि किस लेसन से कितने प्रकार के प्रश्न आएंगे, किस प्रकार का प्रश्न आएगा, क्या उसमें मानचित्र, मानचित्र किसमें आ गया, कौशल वाले में आ गया ना, तो मैप आएगा एक। तो हम समझ समझ सकते हैं कि मानचित्र का दो है, तो एक तो यहाँ पर मानचित्र हो गया था, एक यहाँ पर आ गया, ये इसमें दे रखा है। और इतना बनो कि यहाँ पर हस्ताक्षर आपके हों कोई दिन। अब देखो मॉडल पेपर कैसा है। परीक्षार्थी सर्वप्रथम अपने प्रश्न पत्र नामांकन लिखेगा, ये सारे के सारे हो जाएंगे, उत्तर प्रतियोगिता में दें, कहीं आप नहीं पेपर में लिख के आ जाएं उत्तर नहीं, सब समझदार है इतने तो। जिन प्रश्नों में आंतरिक खंड है उन सभी के उत्तर एक साथ लिखें, कोशिश करना उत्तर एक साथ लिखें आप। और अंक बार आपके सामने दे दिया है, खंड एक के नंबर इतने आएगा, ये सारे नंबर आप जानते हैं। देखो नवनिश्चयवादी संकल्पना किसने दी है? ये फैक्ट है। और पहले लेसन का ये, जो कि हमें पता था कि ज्ञान वाला मांग रहा था उसमें तो फैक्ट है नवनिश्चयवाद किसने दिया? आप सब जानते हैं, ग्रिफिथ टेलर ने दिया। मैं मैं पेपर सोल्व नहीं कर रहा हूँ, मैं बता रहा हूँ कि इसमें डायरेक्ट आंसर आ गए। जैसे निम्नलिखित से कौन सी जनसंख्या कार्यशील आयु वर्ग का प्रतिनिधित्व करती है, ये आप सब जानते हैं। ठीक है भाई, ये है ये है ये है, बाकी आप प्रैक्टिस करो खुद, और ये प्रश्न आने चाहिए। तो वस्तुनिष्ठ का मतलब सारे के सारे वस्तुनिष्ठ क्या आएंगे, डायरेक्ट फैक्ट वाले आएंगे। ये फैक्ट है। तृतीय कला कौन सी है, ये भी फैक्ट है। वोल्गा जलमार्ग स्थित है, अब कहाँ स्थित है, ये भी फैक्ट है। उसके बाद मानव विकास सूचकांक में भारत में किन राज्यों में इसे एक की कोटि न्यूनतम है, ये भी फैक्ट है। तो फैक्ट वाले प्रश्न आपको राष्ट्रीय, भारतीय राष्ट्रीय जल नीति कब लागू की गई, ये भी फैक्ट है, तो आपको इस फैक्ट को भी याद करना है। राउरकेला इस्पात संयंत्र किस देश के सहयोग से स्थापित किया है, ये फैक्ट है। तो ज्ञान का मतलब डायरेक्ट आपका नॉलेज चेक किया जाएगा, आपको याद है तो ठीक है, नहीं है तो कोई बात नहीं। इस प्रकार से ये फिल इन the blanks है, जो ब्लैंक्स में आपको बढ़ना है, खाली स्थान में बढ़ना है कि क्या है, ठीक है। तो ये कौन सी जनसंख्या वृद्धि को में व्यक्त किया जाता है, अब आपको पता है प्रतिशत में व्यक्त किया जाता है, किसमें व्यक्त किया जाता है, वो सारी आपको इसमें लिखना है। ये भी आपका एक फैक्ट आया है कि कृषि भूमध्य सागरीय क्षेत्र की विशेषता है। अब कौन सी कृषि है जिसकी भूमध्य सागरीय क्षेत्र की विशेषता है, ठीक है। बागवानी है कौन सी, जो भी आप जानते हैं उसमें। यमुना नदी भारत की सबसे प्रदूषित नदी है, ठीक है। अब ये अति लघुत्तरात्मक है, इसमें भी आपका नॉलेज चेक करेंगे। तो अब यह देखिए आपने कि चार प्रश्न तो आपके फिल इन द ब्लैंक्स क्या है, नौ उसके आगे, तो ये एक मॉडल पेपर है आपके सामने, ठीक है। तो इस प्रकार ये मॉडल पेपर है, वो आप देख लें, इसका स्क्रीनशॉट ले लें एक बार। सारे प्रश्न आप मैं सोल्व नहीं कर सकता, नहीं पढ़ सकता हूँ। काल खोज क्या है, मानव का प्रा-, प्राकृतिकरण क्या होता है, ठीक है। उसके बाद में ये लघुत्तरात्मक प्रश्न आ गए जिनके आपको आंसर देने हैं। डेढ़ नंबर का प्रश्न है तो आप सोच के चलो डेढ़ नंबर में कितना लिखना है आपको, ये नहीं डेढ़ नंबर का प्रश्न है दो पेज लिख के आ जाओ, कोई मतलब नहीं है ऐसा। जितने क्वेश्चन के नंबर है उसी के अकॉर्डिंग आप लिखें। जैसे मान लो लघुत्तरात्मक प्रश्न आ गया, अति लघुत्तरात्मक दो लाइन में निपटा दो, इसका है तो इसको तीन से चार या पाँच लाइन, मैक्सिमम पाँच लाइन में निपटा दो, इसमें इतना आपके नंबर मिल जाएंगे, ज़्यादा लिखने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। पाँच लाइन में बहुत है। मानव विकास के आधारभूत आवश्यक उपागम को समझाइए। साइबर स्पेस इंटरनेट का विश्लेषणात्मक, ये आपकी अंडरस्टैंडिंग हो जाएगा। अभिव्यक्ति आ गई, इसको विश्लेषण आ गया ना, अभिव्यक्ति समझाइए, मतलब आप अंडरस्टैंडिंग कैसे समझा सकते हो आप किसी को, बताइए, डायरेक्ट ज्ञान पर आ गया।
द्विपार्श्विक एवं बहुपार्श्विक व्यापार में अंतर स्पष्ट कीजिए, ये भी आपको डायरेक्ट क्या करना है, अभिव्यक्त करना है। ये देखो रेखा चित्र बनाइए, ये किसमें आ गया, कौशल और मौलिकता में, मौलिकता और कौशल में आ गया। बाईसाई संगठन में टिप्पणी कीजिए, डायरेक्ट ज्ञान है। पर प्रवास के पर्यावरणीय परिणाम क्या है, डेढ़ नंबर का है तो आप मान के चलिए तीन चार लाइन में या पांच लाइन मैक्सिमम सलटा दीजिए, चार पांच लाइन तो लिखिए, सफिशिएंट होगा चार पांच लाइन। आधुनिक शहर विकास के बीच संबंध स्थापित कीजिए, उत्तर पूर्वी पठारी प्रदेश पर टिप्पणी कीजिए। अब टिप्पणी करने के लिए बोल दिया तो ऐसे प्रश्नों में आपके पास गुंजाइश है कि आप मैप भी बना सकते हो, इससे आपको क्या है, अच्छे नंबर मिलेंगे, आपकी कॉपी औरों से बेहतर दिखेगी, और जब बेहतर कॉपी दिखती है तो आपको कहीं ना कहीं एग्जामिनर को मजबूर करते हो नंबर देने के लिए। पतनों के पृष्ठ प्रदेशों को स्पष्ट कीजिए, और मैप है ना आप छोटा बनाना या बढ़ाने की पूरा मैप कॉपी बढ़ जाए एक पेज में नहीं। भारत में उपग्रह संचार प्रणाली का विश्लेषणात्मक अलग कीजिए, तो आपको ये आ गया क्या है अभिव्यक्ति में। सी सेक्शन आपका है तीन तीन नंबर का, तो तीन नंबर का जो मैं दस लाइन तो आप लिख के आइए, नौ दस लाइन तो इसमें आप लिखें ताकि वो तीन नंबर आसानी से दे देगा। भारत में समुद्री पार रोगियों के लिए स्वास्थ्य सेवाओं की विवेचना कीजिए, जो आपके पास आजकल आ रहा है मेडिकल टूरिज्म, चिकित्सा पर्यटक, वो इसमें आ गया आपको कि जाते हैं। जैसे मुंबई पुणे औद्योगिक प्रदेश में मुख्य क्रियाकलापों और उपलब्धियों को संक्षिप्त रूप में लिखें, ये आपका दो पे टिप्पणी लिखिए। फिर आपके चार नंबर रखे हैं, दो प्रश्न आएंगे। विश्व के लोहे इस्पात उद्योग की अवस्थिति वितरण को दीजिए, इसमें आपके पास और है, या तो ये कर सकते हैं या ये, दोनों नहीं करने हैं, या तो ये कर लो या फिर ये कर लो, जो भी आपको अच्छा आता है जिसमें आप अच्छा लिख सकते हो। तो दस इसमें लगभग आप बारह से पंद्रह लाइन तो लिखें, जितना मिल आ जाएगा इसमें एक पेज डेढ़ पेज के आसपास आके। प्रमुख खाद्यान्न फसलें हैं, और या फिर आप ये खंड है तो दोनों में से पर्यावरणीय समस्याओं को लिख दो या कर दो। फिर तीसरा जो अपना लास्ट खंड है उसमें आपके पास मैप आएगा, जो भारत के पड़ोसी देश हैं उसका आएगा, यानी हम कह सकते हैं संसार का मैप आएगा एक, और एक भारत का मानचित्र इसमें आएगा। और इनको करके इनको आपकी कॉपी के बीच में अच्छे से इसको बांधना है। इस प्रकार आप आपका पेपर आएगा, इस प्रकार आपका एग्जाम का पैटर्न होगा। तो मेरी शुभकामनाएं आपको है। इस किसी भी सब्जेक्ट को पढ़ो, चाहे हिस्ट्री, पॉलिटी, Geography, कुछ भी पढ़ो आप, सबसे पहले बोर्ड के साइट पे जाइए। आजकल सबके आजकल सबके पास में क्या है, एंड्रॉयड मोबाइल है, RBSE books ऐसे कुछ डाउनलोड कर दो, उसमें आपको वहाँ पर आपको इसकी पूरी पीडीएफ मिल जाएगी, कैसे कैसे हर सब्जेक्ट की पीडीएफ वहाँ पर आपको मिल जाएगी, आप जाकर वहाँ पर चेक कर दें। इसका मैं क्या कर दूंगा, लिंक है, किस लिंक पे जाके करना है वो लिंक मैं आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा, वहाँ पर आप क्लिक करके उस साइट पे जा सकते हो और वहाँ से डाउनलोड करके आप प्रत्येक सब्जेक्ट को पढ़ सकते हो। आपके जो भी मित्र है, आपके जो भी भाई बंध है, चाहे वो टेंथ क्लास का हो चाहे ट्वेल्थ बोर्ड का, ब्लूप्रिंट आप उसको समझा दें कि भाई इस प्रकार से प्रश्न आते हैं और इस प्रकार से आपको करना है। ठीक है, धन्यवाद, बेस्ट ऑफ लक।